हो सकता है इस वीडियो में जो मैं प्रोसेस आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ coindcx में आप कैसे पैसे ऐड करेंगे NEFT के माध्यम से, IMPS के माध्यम से, RTGS के माध्यम से, ये पूरा प्रोसेस 15 से 20 मिनट का हो सकता है। सो प्लीज आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में जो भी मैं स्टेप बता रहा हूँ वो सारे काम के स्टेप है। ऐसा नहीं है कि एक भी स्टेप मैं आपको ऐसा एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो आपके काम का नहीं है। सो इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में जानेंगे आप किस प्रकार coindcx के वॉलेट में पैसे ऐड करेंगे। सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिंकू, आप देख रहे हैं रेगा फ्लिक इन्फो। सबसे पहला जो प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप मेक श्योर कीजिए कि आपका जो coindcx का एप्लीकेशन है वो लेटेस्ट वर्जन पे हो, यानी कि कोई अपडेट आ रहा है, सो प्लीज सबसे पहले अपडेट कर लीजिए। उसके बाद में आप अपना जो अकाउंट है वो लॉगिन कर लीजिए coindcx के एप्लीकेशन में। फर्स्ट लुक कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ पे होम स्क्रीन पे ही आपको जो एड फंड का ऑप्शन है वो मिल जाता है। आप देखेंगे यहाँ पे, अगर आपको नहीं दिखता है कोई बात नहीं है, नीचे यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। अवेलेबल टू इन्वेस्ट वाला आपको ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे। सो यहाँ पे एड फंड्स वाला जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आप देखिए मिनिमम एंड मैक्सिमम अमाउंट लिखा है। मिनिमम का मतलब है कम से कम, मैक्सिमम का मतलब है ज्यादा से ज्यादा। यानी कि फिलहाल coindcx में आप कम से कम एक हजार रुपए ऐड कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा इक्यावन लाख रुपए ऐड कर सकते हैं सिंगल टाइम। सिंगल टाइम का मतलब ये है कि जब आप एक बार प्रोसेस कर रहे हैं उस समय आपको कम से कम इतना ऐड करना होगा और ज्यादा से ज्यादा आप इतना कर सकते हैं। लेकिन आप दूसरी रिक्वेस्ट में जितना चाहें, जो यहाँ पे लिमिट है उस बेस के अनुसार जितना भी ऐड करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, यानी कि आप अनलिमिटेड पैसा ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे कि यहाँ पे मिनिमम यानी कि कम से कम एक हजार है, सो मैं यहाँ पे एंटर अमाउंट INR में एक हजार लिख दूंगा। फिर यहाँ पे एक हजार, पांच हजार, दस हजार इनबिल्ड लिखा हुआ है, इस पे क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो अमाउंट है वो यहाँ पे टाइप हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे क्या करना है, कंटिन्यू टू पे पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, ये जो अमाउंट है हजार रुपए, हो सकता है जब आप ये वीडियो देखो सौ रुपए मिनिमम हो जाए, दो सौ, पांच सौ, हजार, हो सकता है पांच हजार हो जाए, दस हजार। सो अमाउंट इंक्रीज करने का जो रीजन होता है वो ये होता है कि यहाँ पे जब भी मार्केट डाउन होता है तो बहुत सारे लोग, जैसे हंड्रेड रुपीज है तो हंड्रेड रुपीज की रिक्वेस्ट मान लो लाखों जा रही है, तो लाखों लोगों का पैसा वेरीफाई करने में कि हाँ इन्होंने जो पैसा भेजा है वास्तव में वो आया है या नहीं, जो भी ट्रांजेक्शन नंबर आपने डाले हैं वो प्रॉपर सही है या नहीं, तो वेरीफाई करने में बहुत टाइम लग जाता है। और उसी बीच में जो बड़े यूजर हैं इनका एक लाख है, दो लाख है, वो भी फंस जाते हैं। सो इसी वजह से जो अमाउंट का साइज है वो इंक्रीज कर दिया जाता है। बट I hope कि जो गवर्नमेंट है वो रेगुलेशन जल्दी लाए और ये जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो जाए। बाय the way वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। उसके बाद में ये स्क्रीन बहुत इंपॉर्टेंट है, समझना है और समझ सोच के आपको काम करना है। यहाँ पे देखो लिखा है बैंक ट्रांसफर, NEFT, RTGS, IMPS का जो वर्ड है गायब है, यानी कि पैसे सिर्फ दो ही प्रोसेस के माध्यम से भेजने हैं, NEFT के माध्यम से एंड RTGS के माध्यम से। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो प्रोसेस तो सेम रहने वाला है, बट हो सकता है IMPS का ऑप्शन भी हो। उसके बाद में नीचे आप यहाँ देखेंगे कि हमारा जो फीस है वो बिल्कुल नहीं लगने वाला है एंड मैक्सिमम जो टाइम लगेगा, या आप बोल सकते हैं कि प्रोसेसिंग टाइम है, वैसे मैक्सिमम लिखा नहीं है, बट जो पैसा आपको मिल जाएगा वो 24 घंटे में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो कंटिन्यू का ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक पॉपअप आएगा जिसमें लिखा है कि आपको मेक श्योर करना है कि जब आप पैसे भेज रहे हैं, यानी कि NEFT कर रहे हैं, RTGS कर रहे हैं, उस समय आपको जो CoinDCX में रजिस्टर मोबाइल नंबर आपका लिंक है वो आपको रिमार्क में डालना है। मैं आपको वो भी एक्सप्लेन करूंगा जब लाइव पैसे ट्रांसफर करूंगा। उसके बाद में ओके अंडरस्टैंड। अभी यहाँ पे अगला प्रोसेस और भी बहुत ध्यान से आपको समझना है। आपका जो भी यहाँ पे रजिस्टर बैंक अकाउंट लिंक है फिलहाल उसका मोबाइल बैंकिंग या इंटरनेट बैंकिंग आपके पास होना चाहिए, क्योंकि UPI से आप पैसे भेजेंगे तो या तो सेंड ही नहीं होंगे और भेज दिए तो पैसे ऐड नहीं होंगे। सो मेक श्योर आप आपके मोबाइल बैंकिंग से भेजे या इंटरनेट बैंकिंग से। मैंने बहुत कुछ सोचा समझा, उसके बाद में फाइनल डिसीजन मैंने ये लिया कि हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों के पास HDFC bank में अकाउंट ना हो, क्योंकि मेरा HDFC में है। फिर मैंने ये भी रियलाइज किया सेम टाइम कि बहुत सारे क्रिप्टो में ऐसे यूजर्स हैं जो स्टूडेंट हैं एंड ऐसे यूजर्स भी ना हो जो स्टूडेंट ना हो, सबके पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि SBI में अकाउंट ऑलमोस्ट होता ही है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो मैं ये मान के चलता हूँ, मान लीजिए 1000 लोग इस वीडियो को देखते हैं तो हो सकता है कि उन 1000 में से एटलीस्ट 700 लोगों के पास यानी कि 70% लोगों के पास हो सकता है कि SBI में अकाउंट हो। सो मैं SBI के बैंक अकाउंट से आपको लाइव इनके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करके बताऊंगा एंड मेरे जो वॉलेट है उसमें पैसे कितने टाइम में ऐड होंगे वो भी बताऊंगा, ऐड नहीं होंगे कैसे आप हेल्प मांगेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ पे मैंने एक हजार रुपए के लिए रिक्वेस्ट की है। तो यहाँ पे जो एक हजार रुपए मुझे भेजना है वो डिटेल मेरे सामने है, जैसे कि अकाउंट नंबर, IFSC code, यहाँ पे जो बेनिफिशियरी है यानी कि जिस अकाउंट में अपन पैसे भेज रहे हैं उस यूजर का नाम क्या है, यहाँ पे जो रिमार्क है वो हमको जो हमारा रजिस्टर मोबाइल नंबर है CoinDCX में वो यहाँ पे डालना है। अकाउंट कौन सा, सेविंग है, करंट है, तो करंट अकाउंट यहाँ पे है। जब हम पैसे भेज देंगे और हमको जो आईडी नंबर मिलेगा, ट्रांजेक्शन आईडी नंबर या यूटीआर नंबर आप कुछ भी बोल सकते हैं, सो वो नंबर हमको यहाँ पे डालना है और सबमिट करना है। अब ये नंबर कैसे मिलेगा, कहाँ मिलेगा, कैसे निकालेंगे, कैसे सबमिट करेंगे, उससे पहले जो हमारे पास ये बैंक डिटेल हमको दिख रही है इनमें हमको पैसे ट्रांसफर करने होंगे। अब यहाँ पे SBI जो बैंक है उसकी इंटरनेट बैंकिंग भी बहुत सारे यूजर्स के पास नहीं होगी, बट जो योनो है वो ऑलमोस्ट जो सभी यूजर्स हैं वो यहाँ पे यूज करते हैं। सो योनो से आप कैसे यहाँ पे पैसे ट्रांसफर करेंगे वो मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो सबसे पहले SBI का जो योनो है उसको आप लॉग इन करेंगे। I hope कि आपके पास योनो में अकाउंट हो आपका, अगर नहीं है तो सिंपली आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं या इंटरनेट बैंकिंग है सो आपको 100% पता होगा कि बेनिफिशरी कैसे ऐड करते हैं, और आपको नहीं पता तो सिंपली आप योनो में सिंपली जो लॉगिन है अपना अकाउंट वो कर लीजिए इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से। एंड ये जो स्टेप मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ ये फॉलो कीजिए। सो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिलेगा। ऊपर यहाँ पे थ्री डॉट आपको मिलेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा योनो पे पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे और ऑप्शन आएंगे, यहाँ पे ट्रांसफर टू बैंक अकाउंट यहाँ क्लिक करेंगे। तो नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा पे न्यू बेनिफिशरी, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपका जो भी प्रोफाइल पासवर्ड है एसबीआई का वो आप डालेंगे। आप एसबीआई यूजर हैं सो मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है प्रोफाइल पासवर्ड क्या होते हैं। सबमिट पे क्लिक करूंगा प्रोफाइल पासवर्ड डालने के बाद में। उसके बाद में तीन ऑप्शन आते हैं। पहला ऑप्शन है एसबीआई बैंक अकाउंट में पैसे भेज रहे हैं क्या, नहीं भेज रहे हैं, एचडीएफसी का उनका अकाउंट है तो हम क्या करेंगे अदर बैंक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे एक बार। उसके बाद में हमको नाम डालना है, अकाउंट नंबर डालना है, वापस से अकाउंट नंबर हमको डालना है, आईएफएससी कोड। उसके बाद में नीचे है मैक्सिमम लिमिट। ये मैक्सिमम लिमिट क्या है? ये मैक्सिमम लिमिट वो है जो हम ये बेनिफिशरी ऐड कर रहे हैं, इसमें ज्यादा से ज्यादा 24 आवर्स में कितने पैसे हम भेज सकते हैं। निक नेम में आप CoinDCX या कुछ भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या कैसे यहाँ पे डिटेल भरेंगे वो समझते हैं। अब आपको क्या करना है, वापस से CoinDCX पे आना है और उसके बाद में सबसे पहले हमसे नाम पूछ रहा है। सो हमारे यहाँ पे बेनिफिशरी जो नाम आ रहा है उसको हम कॉपी करेंगे। यहाँ पे कॉपी का बटन है, कॉपी पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, कॉपी हो गया। वापस से आएंगे योनो पे और यहाँ पे जो नेम है इस पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करेंगे, यानी कि थोड़ा सा अपन यहाँ पे अंगुली दबा के रखेंगे, पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा, पेस्ट कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे अकाउंट नंबर पे क्लिक कर लेंगे, सेम वही प्रोसेस रहेगा। वापस से CoinDCX पे आएंगे, अकाउंट नंबर जो कॉपी का बटन है लास्ट में उस पर क्लिक करेंगे, वापस से आएंगे, वापस से लॉन्ग प्रेस करेंगे एंड वापस से पेस्ट करेंगे, वापस से थोड़ा सा नीचे आएंगे, री एंटर अकाउंट नंबर, वापस से यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करेंगे, पेस्ट करेंगे। अब यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड डालने हैं, सेम CoinDCX पे वापस आएंगे, आईएफएससी कोड आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस पे कॉपी के बटन पे क्लिक करेंगे, वापस से आएंगे योनो पे, यहाँ पे आपको एंटर करने का ऑप्शन मिलेगा आईएफएससी कोड, वापस से लॉन्ग प्रेस करेंगे एंड यहाँ पे जो आईएफएससी कोड है वो पेस्ट कर देंगे। आईएफएससी कोड पेस्ट करने के बाद में यहाँ पे जो एड्रेस होगा वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। उसके बाद में मैक्सिमम लिमिट, जैसे मैं यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा एक दिन में कितनी लिमिट रखना चाहता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं टेन थाउजेंड रखना चाहता हूँ सिर्फ, इसको एडिट किया जा सकता है, जस्ट मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। निकनेम में यहाँ पे हम CoinDCX रख लेते हैं डेमो के लिए, ध्यान रखने के लिए कि ये हमारा जो डिटेल है वो कौन सी कंपनी का है या फिर कौन से एक्सचेंज का है। उसके बाद में नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपका जो बैंक बैलेंस होगा वो आपको दिखाई देगा। अब अमाउंट यहाँ पे भरिए, कितना आप यहाँ पे ट्रांसफर कर रहे हैं। सो जैसे कि मैं एक हजार रुपए यहाँ पे कर रहा हूँ, सो एक हजार रुपए मैंने यहाँ पे भर लिया। पर्पज मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूंगा, यहाँ पे जो मेरा पर्पज है सिंपली वो यहाँ पे आप बोल सकते हैं अदर्स है, यहाँ पे जो अदर्स है वो आप सेलेक्ट करेंगे। अब रिमार्क में आप लिखेंगे आपका जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर है CoinDCX में, वो आपको यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर लिख देना है। मैंने यहाँ पे जो अपना मोबाइल नंबर है वो लिख दिया है। उसके बाद में आपको पे पे क्लिक करना है।
उसके बाद में कुछ इस प्रकार से आपके सामने पेज निकल के आएगा। यहाँ पे टिक के मार्क पे मैं क्लिक करूंगा, उसके बाद में कंफर्म पे मैं क्लिक करूंगा। उसके बाद में जो भी आपका बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पे ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी डालेंगे, नहीं जाता है रिसेंड करेंगे। ओटीपी मैंने डाल दिया है। ओटीपी डालने के बाद में मैं सबमिट करता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे प्रोसेस हो रहा है। इस प्रोसेस में थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने जो एक हजार रुपए वो भेज दिए हैं। अब आपने पैसे तो भेज दिए हैं, ठीक है, लेकिन आपने जो पैसे भेजे हैं उसके ट्रांजेक्शन नंबर आपको कहाँ मिलेंगे? देखो, पहला ऑप्शन होता है कि आप अपना जो इनबॉक्स मैसेज है ना वो चेक कर लीजिए। आपका जो इनबॉक्स मैसेज है उसमें भी आपको मिल जाएंगे, बट मोस्टली जो एसबीआई बैंक अकाउंट है उसका जो ट्रांजेक्शन नंबर है इनबॉक्स में यानी कि सिम पे मिलने में आपको बहुत टाइम लग जाएगा। आपका रजिस्टर ईमेल आईडी पे इंस्टेंट आपको मिल जाता है ट्रांजेक्शन डिटेल, वहां तो आपको मिल जाएगा, बट ये जरूरी भी नहीं है कि आपका जो ईमेल आईडी है वो एसबीआई बैंक अकाउंट के साथ लिंक हो। सो आप कैसे खोजेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। सो आपका जैसे ही आप योनो ओपन करेंगे कुछ ऐसा लुक होगा। यहाँ पे अकाउंट्स का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके मल्टीपल अकाउंट होंगे, सो एक से अधिक दिखाई देंगे, अगर एक ही है सो एक ही दिखाई देगा। यहाँ पे आपका जो बैलेंस दिख रहा है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, उसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन वाला ऑप्शन है वो आपका ओपन रहेगा। एंड यहाँ पे आप देखेंगे ट्रांजेक्शन डिटेल हमने एक हजार रुपया भेजा है और हमारा यहाँ पे आप नीचे देखेंगे U T R number S B I N से स्टार्ट है और ये जो नीचे वाला है ना यही हमारा ट्रांजेक्शन नंबर होगा। इसी नंबर को हमको डालना होगा। आप चाहें इसका एक स्क्रीनशॉट बना के भी रख सकते हैं, आपका पैसा ऐड नहीं हो तो चैट के माध्यम से स्क्रीनशॉट आप प्रोवाइड करवा सकते हैं। वापस से coindcx के पेज पे आ जाइए जहां पे हम थे, अकाउंट डिटेल कॉपी करके डाल रहे थे। अगर ये पेज कैंसिल हो जाता है आपसे, तो हम बात कर रहे थे कि आपको अगर पूरा कंप्लीट बैक कर देता है coindcx का एप्लीकेशन है, क्रैश हो जाता है कुछ भी, तो वापस से कैसे आपको रिक्वेस्ट करनी है, पैसे आपने भेज दिए हैं, कैसे ट्रांजेक्शन नंबर डालेंगे, ठीक है। सो एप्लीकेशन को ओपन कीजिए, यहाँ पे ऊपर आपको एड फंड्स का ऑप्शन मिलता है या अगेन नीचे अकाउंट का अवेलेबल टू इन्वेस्ट, नीचे दो ऑप्शन आएंगे, एड फंड्स पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे मैंने कितना भेजा था, एक हजार, सो मैं यहाँ पे एक हजार डाल देता हूँ। उसके बाद में कंटिन्यू टू पे, उसके बाद में अगेन यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में आपको अगेन वो पॉपअप आएगा, ओके I understand. थोड़ा सा नीचे यहाँ पे स्क्रॉल कर लेंगे। यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन आईडी आपको डालनी है, मैंने कुछ ही समय पहले आपको बताया था कि आपको कैसे ट्रांजेक्शन आईडी डिटेल आपकी निकालनी है। आपके पास जो भी आपका ट्रांजेक्शन आईडी है वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद में मैं यहाँ पे सबमिट करूंगा ट्रांजेक्शन आईडी डालने के बाद में। उसके बाद में यहाँ पे ट्रांजेक्शन आईडी दिखा रहा है, रिमार्क मैंने अपना मोबाइल नंबर ही डाला था। अगर आप रिमार्क डालना भूल जाते हो सो इसके ऊपर मैंने डिटेल से वीडियो बनाया कि आपको क्या करना होगा वापस से, वो वीडियो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आई बटन में एंड coindcx के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। सो यहाँ पे transaction ID detail, remark, account number, जो भी हमने पैसे भेजे हैं वो बेसिक इन्फॉर्मेशन है। कुछ गलत डिटेल डाल दी है जैसे कि आपने ट्रांजेक्शन आईडी, तो नीचे एडिट का बटन मिलता है, एडिट कर सकते हैं, बट सही है। तो मैं यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करूंगा। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा मैं वेट करूंगा। उसके बाद में आप देखेंगे कि जो मेरा स्टेटस है वो शो कर रहा है पेंडिंग। अब यहाँ पे जो ये पैसा है मैक्सिमम आपको दो दिन तक वेट करना पड़ सकता है, मैक्सिमम बता रहा हूँ, अदरवाइज एक दो घंटे में ही हो जाता है। डिपेंड करता है कि coindcx के टीम के पास कितनी सारी जो डिपॉजिट रिक्वेस्ट है वो पेंडिंग है। ओके पे क्लिक करने के बाद में आप यहाँ देखेंगे जो पेंडिंग है उसमें मेरा पैसा जा चुका है। अगर मैं इस पे क्लिक करूंगा उसके बाद में पेमेंट मेथड है, उसके बाद में अपना जो रेफरेंस नंबर है, again UTR number, reference number, transaction number सब एक ही होता है, एक ही बात है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे वॉलेट में एक हजार रुपए ऐड हो चुके हैं एंड यहाँ पे मैं नीचे अकाउंट्स पे क्लिक करूंगा एंड यहाँ पे जो अवेलेबल टू इन्वेस्ट वाला बैलेंस है उसमें भी आप देखेंगे पहले जीरो था, एक हजार आ गया। मैं इस पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे जो मैंने एक हजार की रिक्वेस्ट की थी इस पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो आप स्टेटस देखेंगे कंप्लीट हो चुका है एंड मेरा रेफरेंस नंबर भी आप मिला सकते हैं, लास्ट का मैं दिखा दूंगा। सो आपको जितनी भी प्रॉब्लम हो सकती है उनके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं। सो आप coindcx का प्लेलिस्ट एंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, सारे वीडियो मिल जाएंगे। मैं मिलूंगा एक और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।